नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Dk General studies में। दोस्तों, आप सभी के लिए ADEO एवं छात्रावास अधीक्षक हेतु हिंदी के मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न लेकर आया हूं, जिसमें आपको तीस प्रश्न देखने को मिलेगा। ये आपके ADEO में भी काम आएगा, साथ ही साथ आपके छात्रावास अधीक्षक में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यह हिंदी का दूसरा क्लास है। इससे पहले मैंने एक क्लास करवा रखा है, अगर आपने नहीं देखे होंगे तो आपको ADEO क्लास या हॉस्टल वार्डन क्लास में जो प्लेलिस्ट बना है उसमें आपको दिख जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको सिलेबस वाइज क्लास करवा रहा हूँ, जो कि सबसे पहले यहाँ पर वर्णमाला से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर आपको वर्णमाला से लगभग तीस प्रश्न देखने को मिलेगा। सभी सिलेक्टेड प्रश्न हैं, जिसमें कुछ बेसिक प्रश्न भी है जो बार बार एग्जामों में पूछा जाता है, इसलिए यहाँ पर मैंने सिलेक्ट किया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, और जो भी ADEO या हॉस्टल वार्डन की तैयारी कर रहे हैं या करना चाह रहे हैं वो भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल में आपको निःशुल्क यहाँ पर दोनों की क्लास करवाई जा रही है और क्लास स्टार्ट हो चुका है जो कि ऑफलाइन रहता है। तो लगातार मैं आपके लिए यहाँ पर एमसीक्यू के माध्यम से प्रश्न लेकर आ रहा हूँ, तो आप चैनल में बने रहिए। साथ ही साथ बेल घंटे के ऑल बटन को भी प्रेस कर कर रखे रहे, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक अवश्य पहुँचे। एवं Teligram ग्रुप का लिंक नीचे दिया गया है, उसको भी ज़रूर से ज्वाइन करिए, क्योंकि वहाँ पर आपको बहुत सारे जॉब से रिलेटेड जानकारियाँ एवं पीडीएफ दी जाती हैं। तो आप Teligram ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, और या फिर Teligram में आप सीधे Dk General study search करेंगे तो आपको मिल जाएगा, आप वहां से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले यहाँ पर प्रश्न है, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? यहाँ पर चार ऑप्शन है, शब्द समूह, व्यंजन, स्वर या वर्ण। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर द हो जाएगा। भाषा की सबसे छोटी इकाई यहाँ पर वर्ण होती है। अगला क्वेश्चन है, वर्णमाला किसे कहते हैं? तो शब्द समूह को, वर्णों के संकलन को, शब्द गणना को या वर्णों के व्यवस्थित समूह को। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर द हो जाएगा। वर्णों के व्यवस्थित समूह को यहाँ पर वर्णमाला कहा जाता है। अगला प्रश्न है, ADEO के लिए यहाँ पर पंचायती राज का क्लास स्टार्ट हो चुका है, लगभग सात क्लास वहाँ पर सिलेबस वाइज जो कि टॉपिक वाइज है मैं वहाँ पर करवा रहा हूँ, तो आप उसको भी देखिए। तो चलिए तीसरा जो क्वेश्चन है यहाँ पर, निम्न में से कंठ ध्वनियाँ कौन सी हैं? तो क, ख, य, र या च, ज या ट, ड़। तो तीन का यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा अ हो जाएगा, क और ख। अगला क्वेश्चन है, स्थान के आधार पर बताइए कि मूर्धन्य व्यंजन कौन सा है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, तो आइए देखते हैं इसको। तो चौथे का यहाँ पर चार ऑप्शन है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? चार का यहाँ पर सी हो जाएगा, ढ और ढ। अगला क्वेश्चन है, निम्न में अल्प प्राण वर्ण वर्ण कौन से हैं? यहाँ पर हमको अल्प प्राण बतानी है, तो छ झ है, क ग है, थ और ध है, फ और यहाँ पर भ है। तो पाँच का यहाँ पर करेक्ट आंसर ब हो जाएगा, क और ग। तो यहाँ पर आपका पहला और आपका दूसरा यहाँ पर अल्प प्राण होता है।
तो इसको आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर छठवां नंबर, निम्न में से नासिक व्यंजन कौन सा है? तो स है, य है, ग है या ज है। तो सिक्स का करेक्ट आंसर यहाँ पर ब हो जाएगा, नासिक व्यंजन जो कि यह होता है, जिसको बोलने उच्चारण के समय हमको नाक का उपयोग करना पड़ता है, इसलिए यहाँ पर इसको य को नासिक व्यंजन कहा जाता है। अगला है ए और ए वर्ण क्या कहलाते हैं? तो नासिक है, मूर्धन्य है, ओठ है या कंठ तालव्य है। तो सात का सही आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, मतलब द हो जाएगा, कंठ और तालव्य ए और ए को कहा जाता है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है व्यापम के एग्जामों में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों अगर आपको इस चैनल का कोई भी कंटेंट पसंद आता है तो आप लाइक ज़रूर करिए, साथ ही साथ जो भी आपके दोस्त ADEO की तैयारी कर रहे हैं हॉस्टल वार्डन की, तो उसके साथ शेयर ज़रूर करें। और सपोर्ट करने के लिए नीचे thanks button है, आप thanks button पर सपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आठवां नंबर का क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह वर्ण कौन से हैं? तो अ, आ, इ, ई, उ, ऊ या अ, अ है। तो यहाँ पर आठ का सही आंसर डी हो जाएगा, अम और अह हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है नौवां नंबर, निम्न में बताइए कि किस शब्द में द्वित व्यंजन है? तो यहाँ पर द्वित व्यंजन वाला शब्द हमको चुनना है। तो पूना है, इलाहाबाद है, दिल्ली है, उत्साह है। तो नौ का करेक्ट आंसर यहाँ पर स हो जाएगा, दिल्ली, जिसमें द्वित व्यंजन समाहित है। अगला क्वेश्चन है दसवां नंबर, यहाँ पर स, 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 ह में कौन से व्यंजन कहलाते हैं? ये चारों व्यंजन किस प्रकार के व्यंजन कहलाते हैं? तो प्रकंपी है, स्पर्शी है, संघर्षी है या स्पर्श संघर्षी। तो दस का यहाँ पर करेक्ट आंसर स हो जाएगा, संघर्षी व्यंजन कहा जाता है, जो शक्कर का स है, षटकोण का और सरोता का स, तो इसको यहाँ पर संघर्षी व्यंजन कहा जाता है। नेक्स्ट है ग्यारहवां नंबर, निम्नांकित में से बताइए कि नवीन विकसित ध्वनियाँ कौन सी हैं? तो ख ग है, उ ऊ है, ए है, औ है, स है, स है। तो ग्यारह का करेक्ट आंसर यहाँ पर ख और ग हो जाएगा, जो कि नवीन विकसित ध्वनियाँ हैं। अगला क्वेश्चन है बारहवां नंबर, निम्न में से कौन सा घोष वर्ण है? तो ख है, च है, म है, ठ है। तो यहाँ पर बारह का करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा, आपका स हो जाएगा, म, जो कि घोष वर्ण है। अगला क्वेश्चन है तेरहवां नंबर, कौन सा अमानक वर्ण है? तो ख है, ध है और यहाँ पर सब भ है और भ है। तो अमानक यहाँ पर ये हो जाएगा, बाकी सभी मानक हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क ग ज फ ध्वनियाँ किस ध्वनियाँ किसकी है? तो संस्कृत की, अरबी फारसी की, अंग्रेजी की या दक्षिण दक्षिणी भाषाओं की। तो क, ग, ज, फ यहाँ पर अरबी एवं फारसी की ध्वनियाँ की भाषाएं हैं, तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर ब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हिंदी में मूर्ता वर्णों की संख्या कितनी आती है? तो पचास, इक्यावन, बावन बेसिक है, तो आप सभी को मालूम होगा। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर बावन हो जाएगा, पंद्रह का बावन वर्णमाला होती है हिंदी में। अगला क्वेश्चन है, छह ध्वनि किसके अंतर्गत आती है? तो यहाँ पर मूल स्वर है, घोष है, संयुक्त वर्ण है या तालव्य। तो सोलह का करेक्ट आंसर यहाँ पर संयुक्त वर्ण हो जाएगा, जो कि छह ध्वनियाँ बनती हैं जो कि संयुक्त वर्ण से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी शब्दकोश में छ का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो क है, छ है, त्र है, ज्ञ है, तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर क के बाद जो यहाँ पर छ का क्रम आता है तो इसका सही आंसर अ हो जाएगा, क हो जाएगा। नेक्स्ट है, ज्ञ वर्ण किन वर्णों के संयोग से बनता है? तो यहाँ पर देख सकते हैं ज्ञ वर्ण किन वर्णों के संयोग से बनता है, अभी हाल ही में एग्जाम में पूछा गया था। तो यहाँ पर ज है प्लस य है, ज है प्लस य है, ज प्लस ध, ज प्लस न्य। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर अठारह का हो जाएगा, ब हो जाएगा, ज इस तरह से प्लस अ। अगला क्वेश्चन है, अघोष वर्ण कौन सा है? तो अ है, ज है, ह है, स है। तो यहाँ पर उन्नीस का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, स हो जाएगा, जो कि अघोष वर्ण है। तो दोस्तों वर्णमाला से व्यापम में लगभग एक से दो प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर थर्टी प्रश्न पूछे जाएंगे तो लगभग मान के चलिए आपका एक से दो प्रश्न पूछे जाएंगे आपके वर्णमाला से। इसलिए यहाँ पर मैं वर्णमाला के थर्टी क्वेश्चन बता रहा हूँ, और जिसमें दस प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे छात्रावास है तो उसमें एक प्रश्न यहाँ से बनते ही हैं, तो उसको आपको याद रखना है। वर्णमाला आपको अच्छे से थ्योरी पढ़ना है, तभी आपसे ये बन पाएगा। नेक्स्ट है, घ का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो मूर्धा है, कंठ है, आपका तालु है या दंत है। तो घ का यहाँ पर जो उच्चारण होता है क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर कंठ हो जाएगा, जो कि कंठ के द्वारा हम उच्चारण करते हैं घ का। अगला क्वेश्चन है इक्कीसवां नंबर, इनमें संयुक्त व्यंजन कौन सा है? तो ढ है, ज्ञ है, ड है, ड़ है। तो संयुक्त व्यंजन आप सभी को मालूम होगा। तो इक्कीस का करेक्ट आंसर यहाँ पर आपका ब हो जाएगा, ज्ञ हो जाएगा, जो कि यहाँ पर संयुक्त व्यंजन है। अगला क्वेश्चन है बाईस नंबर, निम्नलिखित में कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत नहीं है? मतलब जो दंत से उच्चारण होता है वो नहीं है। तो त है, ना है, द है, ट है। तो उसका करेक्ट आंसर यहाँ पर बाईस का ट हो जाएगा, जो कि दांत से उच्चारण नहीं किया जाता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन शब्दों के अंत में अ आता है उन्हें क्या कहते हैं? तो जिन शब्दों के अंत में अ आता है उन्हें क्या कहते हैं? तो अनुस्वर है, अयोगवाह है, अंतस्थ या अकारांत। तो तेईस का करेक्ट आंसर यहाँ पर अकारांत हो जाएगा। जिस शब्द के अंत में अ आता है उसको अकारांत शब्द कहा जाता है। नेक्स्ट है, छह वर्ण किसके योग से बना है?
ये भी हाल ही में एग्जामों में पूछा गया था। तो क प्लस स है, क प्लस च है, क प्लस छ है या क प्लस स, तो इसको आपको हलंत जो दिया है उसको ध्यान रखना है। तो चौबीस का सही आंसर यहाँ पर अ हो जाएगा, क प्लस स, जिससे यहाँ पर इसके योग से वर्ण बनती है छ। अगला है, हिंदी वर्णमाला में स्वरों की कुल संख्या कितनी है? इसमें कंफ्यूजन होता है क्योंकि स्वर में ग्यारह है कि तेरह है, या बहुत कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन रहता है। तो इसमें दस है, ग्यारह है, बारह है, तेरह है। तो इसमें पूछा गया कुल स्वरों की संख्या, तो यहाँ पर कुल पूछा गया तो इसका आंसर तेरह आ जाएगा। और वैसे कभी-कभी पूछा जाता है कि हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है, तो यहाँ पर ग्यारह लिया जाता है। जैसे अभी हाल ही में पटवारी एग्ज़ाम में आया था तो उसमें ग्यारह और तेरह दोनों ऑप्शन था, तो हो सकता है डिलीट भी ना कर दे इसके हिसाब से, बट वैसे स्वरों की संख्या पूछा जाता है तो ग्यारह आता है और कुल पूछा गया तो यहाँ पर तेरह आ जाएगा। और वैसे अधिकांश एग्जामों में या तो ग्यारह ऑप्शन में रहेगा या तो तेरह, बट अभी कुछ जो व्यापम का एग्ज़ाम था उसमें दोनों ऑप्शन था, तो इस देखते हैं क्या आंसर आता है, फाइनल आंसर। अगला है, निम्नलिखित में कौन सा स्वर नहीं है? तो अ है, उ है, ए है, ई है। तो इसका सही आंसर यहाँ पर ई हो जाएगा, जो कि स्वर नहीं है, यह व्यंजन है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन ट वर्ग नहीं है? तो ट वर्ग का इनमें कौन सा शब्द नहीं है? तो ठ है, ढ है, ड़ है, घ है। तो सत्ताईस का यहाँ पर सही आंसर घ हो जाएगा, जो कि ट वर्ग में नहीं आता है। अगला क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी है? तो बत्तीस, चौंतीस, तैंतीस, छत्तीस। तो इसका सही आंसर यहाँ पर तैंतीस हो जाएगा। हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या लगभग तैंतीस है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा पश्च स्वर है, मतलब पीछे का स्वर? तो आ, ई, ज, ढ। तो उनतीस का सही आंसर यहाँ पर आ हो जाएगा, जो कि पीछे का स्वर है, पश्च स्वर है। तो इस तरह मैं आपके लिए कंटिन्यू यहाँ पर हिंदी, पंचायती राज, उसके बाद जो एडीओ में और जो सिलेबस है, आजीविका है, उससे संबंधित और छत्तीसगढ़ से संबंधित भी प्रश्न लेकर आऊँगा। धीरे धीरे सभी के यहाँ पर क्लास स्टार्ट हो गया है, तो आप बने रहिए चैनल में, चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखे रहिए। साथ ही साथ बेल घंटे को भी प्रेस जरूर कर लीजिए, क्योंकि बेल घंटे को जब तक आप प्रेस नहीं करेंगे तो जब भी मैं यहाँ पर वीडियो अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुँच पाएगा, इसलिए बेल घंटे को प्रेस कर कर जरूर रखे रहिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा अयोगवाह है? तो विसर्ग है, महाप्राण, संयुक्त व्यंजन या अल्पप्राण। तो अयोगवाह किसको कहा जाता है आप सभी को मालूम भी होगा, तो उसका करेक्ट आंसर यहाँ पर विसर्ग हो जाएगा, जिसको यहाँ पर अयोगवाह कहा जाता है। तो इस तरह आपके लगभग आपके यहाँ पर वर्णमाला से लगभग थर्टी प्रश्न जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, आ, इनमें से प्रश्न आने की संभावना बनती है, तो आप अच्छे से याद करिए, पढ़िए और चैनल में ऐसे ही बने रहिए। तो चलिए दोस्तों, धन्यवाद।